सो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Padhai Learners में। तो जैसा कि आपको मालूम है, हम लोग ने chapter 1 स्टार्ट किया था laws of motion, class 9 का सब्जेक्ट है हमारा साइंस। तो हम लोग ने इसके अंदर पूरे थियरीज पार्ट कवर कर लिए थे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जितने भी sums है वो कवर करने वाले हैं, यानी कि आपके चैप्टर में जितने भी सम है सब मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो हमारा जो फर्स्ट सम है वो इस तरह है कि an athlete is running on a circular track. He runs on a distance of 400 meters in 25 seconds before returning to his original position. What is his average speed and velocity? यानी कि एक एथलीट है जो कि सर्कुलर ट्रैक पर रन कर रहा है, उसने कितना distance कवर किया 400 मीटर्स में, कितने टाइम में, 25 सेकेंड में, और वो रिटर्न उसी पोजीशन पे आ गया। तो इससे हमको ये मालूम पड़ जाना चाहिए कि displacement उसका ज़ीरो हुआ है, क्योंकि वो उसी पॉइंट पर रिटर्न आ गया है। हमने थियरी पार्ट में देखा था displacement क्या होता है, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच में कितना मिनिमम distance है, तो वो तो उसी पॉइंट से ट्रैवल किया और उसी पॉइंट पर रिटर्न आ गया, तो फिर तो उसका distance कितना हो गया, ज़ीरो। तो displacement क्या हो गया हमारा, ज़ीरो। लेकिन distance उसने 400 मीटर्स ट्रैवल किया, क्योंकि हमको पता है distance क्या होता है, distance is actual distance cover during its motion. तो ये हमने थियरी सेक्शन में देखा था। तो अभी क्या पूछा है कि average speed और एवरेज velocity पूछा है। तो मैं आपको बता दूं, ये सर्कुलर पार्ट है, ये एथलीट है, उसने पूरा रन किया, कितना उसने distance कवर किया 400 मीटर्स, कितने टाइम में कवर कर लिया 25 सेकेंड्स, लेकिन displacement कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो देखते हैं इसका गिवन क्या दिया है। गिवन दिया total distance travel is equal to 400 metre, distance कितना है 400 मीटर्स, displacement कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि वो उसी पोजीशन पे रिटर्न आ गया है। और टाइम जो ट्रैवल है टोटल जो उसने लिया है टाइम, उतना distance ट्रैवल करने के लिए 25 सेकेंड लिया है, तो उसके लिए total time is equal to 25 seconds. अभी टू फाइंड हमको क्या करना है, हमको average speed find करना है, एवरेज velocity फाइंड करना है। तो इसका काफ़ी ईजी है, फॉर्मूला देख लेते हैं। तो average speed is equal to distance upon time and average velocity is equal to displacement upon time. तो अभी आपको इधर एक चीज़ मैं बताऊं कि velocity is equal to displacement upon time है, displacement क्या है ज़ीरो अपॉन टाइम क्या हो जाएगा 25, ज़ीरो अपॉन 25 क्या हो जाएगा ज़ीरो हो जाएगा। तो इधर एवरेज velocity ज़ीरो, तो हमको आंसर इधर ही मिल जाता है, क्योंकि zero by divide any number equals to zero. तो इसका सोल्यूशन देख लेते हैं। तो average speed equal to distance upon time. अब ये distance हम लोगों ने पुट कर दिया 400 मीटर्स अपॉन 25 सेकेंड्स। अब हम लोग 400 को डिवाइड कर देंगे 25 से, हमको आंसर 16 मिल जाएगा। तो हमारा average speed equal to 16 metre per second. अभी हम लोग उसी तरह हम लोग velocity को काउंट कर लेते हैं। तो velocity equal to displacement upon time. अब displacement ज़ीरो है, अपॉन 25 रखोगे तो हमको आंसर ज़ीरो आने वाला है। तो the answer of for this question is the average speed is 16 metre per second and the average velocity is 0 metre per second. तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, an aeroplane taxies on the runway for 30 second with an acceleration of 3.2 metre per second square before taking off, how much distance would it have covered on a runway. यानी कि एक aeroplane है, runway पे उसने उड़ान लेने से पहले उसने कुछ बहुत distance ट्रैवल किया है, हमको वही फाइंड करना है। 30 सेकेंड के लिए ट्रैवल किया, उसका acceleration 3.2 metre per second square है। तो देखो आप, runway है, उस पर aeroplane है, aeroplane चल रहा, थोड़ा देर distance travel किया, फिर उड़ गया। अभी इसने उसने जितना देर चला, कितने देर के लिए चला, उसने थर्टी सेकेंड्स के लिए चला, कितना acceleration था, three point two metre per second square उसका acceleration था। अब कितना distance कवर किया उसको उसने, तो वही हमको फाइंड करना है। तो अभी हम लोग देखते हैं गिवन क्या दिया है। गिवन हमको acceleration is equal to two point, three point two metre per second दिया है। अभी हमको टाइम जो है थर्टी सेकेंड दिया है। इनिशियल velocity, अब जब aeroplane जब स्टार्ट हुआ तो इनिशियल velocity इसका जीरो ही रहेगा। तो अभी देखो जब भी टाइम acceleration दो टर्म मिल गया, तो इधर आपको वो जो इक्वेशंस मैंने बताया था, थ्री इक्वेशन newton ने जो लिया था, जो कि motion के रिलेटेड था, जिसको काइनेमेटिक इक्वेशन बोलते हैं, वो आपको यूज़ करना है। अगर कौन से भी सम में आपको acceleration, time, time acceleration, initial, final, ये जो velocities है, ये सब का डिस्क्राइब किया, आपको उन इक्वेशन को पहले ट्राई करना है लगा के कि आपका आंसर ऑब्टेन हो रहा है कि नहीं, और हंड्रेड परसेंट चांस है वो ऑब्टेन ही हो जाएगा। तो देखते हैं आगे। टू फाइंड हमको क्या करना है, हमको distance कवर्ड, कितना उसने distance कवर किया वो फाइंड करना है। फॉर्मूला हमको पता ही है, S equals to U T plus half A T square. अभी देखो तीन फॉर्मूले थे हमारे पास, v equals to U plus A T, S equals to U T plus half A T square, V square equal to U square plus two A S. ये तीनों फॉर्मूला आप एक साइड लिख लेना और देखना कौन सा कौन सा वैल्यू आपके पास अवेलेबल है। V equals to U plus A T, अब v equals to U plus A T, v हमारे पास ये फाइनल velocity है क्या, नहीं, तो ये फॉर्मूला कैंसिल। अभी v square equal to U square plus two S, v square है क्या, मतलब v है क्या हमारे पास फाइनल velocity नहीं है, तो ये फॉर्मूला कैंसिल। यानी कि हमारे पास एक ही फॉर्मूला बचा है, उसको लगा देना, वैल्यूज पुट कर देना। तो अब सॉल्यूशन देखेंगे, तो हम लोग जब सॉल्यूशन लिखेंगे तो एक बार ऑफ फॉर्मूला को लिख देंगे और तब हम अपना सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे। अब हम लोगों ने वैल्यू पुट कर दिया, तो इनिशियल velocity क्या थी जीरो, और acceleration क्या था थ्री पॉइंट टू, और सेकेंड क्या था थर्टी सेकेंड्स। तो अभी हम लोग उसी तरह से कैलकुलेट करेंगे, तो टी जीरो इंटू टी क्या हो जाएगा, जीरो होने वाला है, और half into three point two into nine hundred, thirty का स्क्वायर नाइन हंड्रेड। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, three point two into nine hundred को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारा आंसर two thousand eight hundred and eighty आ जाएगा। तो जब इसको हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे टू से, तो हमारा one thousand four hundred and forty metre, तो ये distance कवर हुआ है aeroplane से। तो the answer for this question is the distance the covered by the aeroplane is fourteen hundred and forty metres. तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी इजी था, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि an kangaroo jump two point five metres vertically, what must be the initial velocity of the kangaroo. अब देखो फिर इधर इनिशियल velocity पूछा, यानी कि अब जब इनिशियल velocity पूछा है तो आप फाइनल velocity को जीरो ले लेना। ऐसा ही होता है, जब फाइनल velocity पूछा तो इनिशियल velocity को जीरो लेना, हाँ कम सम कंडीशन में, तो ज़्यादातर वही कंडीशन इस चैप्टर में, तो जहाँ आपको इनिशियल velocity पूछा है फाइनल velocity को जीरो ले लेना, जहाँ आपको फाइनल velocity जाए इनिशियल velocity को जीरो ले लेना, बस।
खत्म। अब आपको क्या करना है, अब बस इसको वो जो काइनेटिक इक्वेशन है उसमें डाल के कैलकुलेट करना है। लेकिन आप देखो इधर क्या पूछा है, इनिशियल velocity पूछा है, तो उस हिसाब से आप उस वैल्यूज़ को डालोगे। तो देखते हैं, तो जैसे कि देखो एक ज़मीन है, मान के चलो एक आपका ना ज़मीन है, उसके बाद kangaroo है, कंगू kangaroo जो है वो सीधा जंप किया, कितना 2.5 मीटर्स उसने जंप किया। तो अभी हमको क्या बताना है कि उसका इनिशियल velocity कितना था, तो फाइनल velocity आप जीरो ले लेना। तो चलिए देखते हैं गिवन क्या दिया है, गिवन हमको acceleration. अब देखो acceleration, अभी आपको फाइनल और इनिशियल velocity टर्म आ गया तो हम लोग काइनेमेटिक इक्वेशंस यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अभी आपको उस समय acceleration आपको लेना होगा। तो acceleration equal to minus nine point eight metre per second square है। अब इधर मैंने minus nine point eight metre per second क्यों लिया, क्योंकि अब जब वो जंप क्लिक किया तो हमको मालूम होना चाहिए अर्थ का जो ग्रेविटी है वो होता है nine point eight metre per second square. तो जब भी कोई ऑब्जेक्ट जब जंप करता है या फॉल डाउन करता है तो उस समय आप acceleration अर्थ का ग्रेविटी कंसीडर करोगे। लेकिन जब वो उड़ेगा, जब वो उड़ेगा यानी कि जब अपने जमीन, जब अपने अर्थ से वो ऊपर के डायरेक्शन में जाएगा तब आपको नेगेटिव लेना है, क्योंकि ग्रेविटी के अगेंस्ट जा रहा है उसके लिए नेगेटिव लेंगे। और जब वो ग्रेविटी के साथ मतलब उसी डायरेक्शन में वो आएगा नीचे तो उस समय हम लोग जो acceleration है उसको पॉजिटिव लेंगे। तो इधर हमारा क्या था, वो ऊपर की तरफ जंप कर रहा है, उसके लिए हमने minus nine point eight metre per second square लिया। अब हमको मालूम है एस क्या होता है, एस हमारा displacement या distance होता है। तो नाइन पॉइंट जो हमारा displacement है वो 2.5 मीटर है। तो अभी हमारा final velocity equal to zero, जैसे मैं बोला इनिशियल velocity दिया है, फाइनल velocity जीरो ले लो। अभी टू फाइंड क्या करना है, हमको you find करना है, यानी कि इनिशियल velocity फाइंड करना है। सिंपल, वही मैंने बोला था काइनेमेटिक इक्वेशन लगाना है। जब भी इनिशियल velocity, फाइनल velocity और टाइम के रिलेशन, acceleration के रिलेशन जो भी आपको दिया गया गिवन में, आपको सिंपल ये काइनेमेटिक इक्वेशंस लगा देने हैं। तो v square equals to u square plus two s. अभी इसका जब सोल्यूशन करेंगे तो हम लोग सीधा एक बार और फॉर्मूला लिख देंगे और zero square equals to u square plus two into minus nine point eight और टू पॉइंट फाइव वैल्यूज पुट किया है। जब कैलकुलेट करेंगे तो देखो minus nine point eight into two point five twenty point five हो जाएगा। अब देखो इधर प्लस था तो इसको मैंने इधर इसको माइनस दे दिया ताकि जब टू से मल्टीप्लाई करें तो कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो। तो हम लोग ने सिंपल क्या किया, फिर मल्टीप्लाई कर दिया टू से तो माइनस फोर्टी नाइन आ गया। अब ये माइनस फोर्टी नाइन इधर आएगा तो प्लस फोर्टी नाइन आ जाएगा। अब जब इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो हमारा सेवन आ जाएगा। तो इसका इनिशियल velocity क्या है, इनिशियल velocity इसका सेवन मीटर पर सेकेंड है, इधर मीटर पर सेकेंड आएगा। तो इस तरह हम लोगों ने इसका भी आंसर दे दिया। तो the answer for this question is the initial velocity of the kangaroo is seven metre per second. तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। की तरफ A motorboat starts from the rest and move with an uniform acceleration. If it's rate attain the velocity of the 15 sec meter second in 5 second, calculate the acceleration and the distance travel in that time. यानी कि एक मोटर बाइक है जिस रेस्ट से स्टार्ट कर रहा है, रेस्ट से स्टार्ट किया यानी कि initial velocity zero. If it's retain velocity 50 metre per second. तो इधर हमको फाइनल velocity 15 मिल जाएगा और हमारा टाइम कितना है 5 सेकेंड में। अब इसका क्या कैलकुलेट करना है, acceleration और कैलकुलेट करना है distance ट्रैवल। अब देखो फिर आ गया टाइम, फिर आ गया 15 मीटर पर सेकेंड का velocity, इनिशियल velocity, यानी कि हमको क्या करना है, हमको यूज़ करना है वो जो 3 लॉस दिए थे हमको newton ने, वो यूज़ करना है। तो सिंपल गिवन क्या दिया है, गिवन दिया है हमको इनिशियल velocity 0 दिया है, फाइनल velocity 50 मीटर पर सेकेंड दिया है, टाइम हमको 5 सेकेंड दिया है। टू फाइंड हमको करना है acceleration और distance जो ट्रैवल किया उसने उस टाइम में। तो हम लोग फॉर्मूला लगा देंगे। तो acceleration का फॉर्मूला क्या होता है, change in velocity upon time, यानी कि final velocity minus initial velocity upon T. तो acceleration वही हो जाएगा हमारा। आपको कौन सा हमको ये इक्वेशन यूज़ करना है, तो तीन इक्वेशन है, तीनों लिख के देखो, जो वैल्यू अवेलेबल है वो इक्वेशन यूज़ कर लो। तो हमको थ्री वैल्यू थ्री इक्वेशन हमने देखा, तो हमको ये वैल्यू जो इक्वेशन इसमें सब अवेलेबल है क्या देखते हैं। एस हमको फाइंड करना है, तो हम लोग एस फाइंड करेंगे, तो उसके लिए ये वैल्यू ये देखो ये इक्वेशन यूज़ करेंगे। अब देखो जब भी आपको distance की बात करें तो आपके पास दो ही फॉर्मूला बच जाते हैं, तो दो फॉर्मूला में जो भी फॉर्मूला लगने वाला है वो लगा देना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब सॉल्यूशन देखते हैं इसका। तो acceleration v minus u upon t, तो अब सीधा हम लोग वैल्यूज पुट कर देंगे कि 50 माइनस जीरो अपॉन थ्री, तो इसका answer 3 metre per second square आ जाएगा। सिंपल अभी हम लोग क्या करेंगे, अब जो इक्वेशन हम लोगों ने सेलेक्ट किया था उस इक्वेशन में वैल्यूज़ को पुट करेंगे। तो अभी from the new second equation of motion, जो motion का सेकेंड इक्वेशन है उसमें हम लोग का जो distance कवर होगा कैसे हो जाएगा, s equals to zero into two plus half into three into five का स्क्वायर। तो हमने जस्ट वैल्यूज पुट किए, अब उस हिसाब से सॉल्व कर देंगे। Zero plus half into three और फाइव का स्क्वायर हमारा ट्वेंटी फाइव आता है। अब ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री कर देंगे तो सेवेंटी फाइव आ जाएगा। अब जब सेवेंटी फाइव को हम लोग डिवाइड कर देंगे टू से तो थर्टी सेवन पॉइंट फाइव मीटर आ जाएगा। तो यानी कि हमारा जो आंसर हो जाएगा, जो distance ट्रैवल किया है इस मोटर बोट ने, वो thirty seven point five metre से। तो answer for this question is the acceleration and the acceleration and the distance travel in that time is हमारा 3 metre per second square and thirty seven point five metre respectively. तो इधर से हो गया, फोर्थ हो गया। अब चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इस तरह की, the mass of the cannon is 500 K G and it's recoil with the speed of zero point twenty zero point two five metre per second, what is the momentum of the cannon. तो अभी देखो रिकॉइल का मतलब आपको पता था, मैंने थियरी पार्ट में बताया था। जब भी रिकॉइल क्या होता है, आपने गन से शूट किया तो जो बुलेट के द्वारा आपको पता है इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन आता है, तो उसकी वजह से हमारा गन भी थोड़ा पीछे जाता है, उसको रिकॉइल बताता है। newton का थर्ड लॉ आपको याद होगा, तो चलिए अब इसका हम लोग एक बार देखते क्या हो रहा है। तो इधर कैनन है, कैनन ने के अंदर गोला बारूद भर दिया। अब ये इसको हम लोग ने क्या किया, लॉन्च कर दिया। तो इसकी वजह से क्या हुआ, कैनन थोड़ा पीछे चले गया। तो यही फाइंड करना है कि कितना मोमेंटम जनरेट हुआ। तो इसका मास कितना है, 500 के जी, स्पीड ऑफ रिकॉल कितना हो गया, 0.25 मीटर पर सेकेंड, और मोमेंटम हमको फाइंड करना है। तो देखते हैं गिवन क्या दिया, गिवन हमको मास दिया था 500 के जी, स्पीड ऑफ रिकॉल दिया हमारा यानी कि v final velocity 0.25 metre per second. अब फाइनल velocity या तो इनिशियल velocity 0 ही रहेगा। तो टू फाइंड क्या हो जाएगा, मोमेंटम। तो अभी फॉर्मूला, फॉर्मूला अब देखो इतना मोमेंटम दिया है तो उसके लिए हम लोग सीधा मोमेंटम का फॉर्मूला लगाएंगे। Momentum is equal to mass into velocity. तो अभी सिंपल हम लोग सॉल्यूशन में एक बार और फॉर्मूला लिख देंगे और 500 इंटू 0.25 हम लोग लगा देंगे, वैल्यूज पुट कर देंगे और मोमेंटम हमारा 125 के जी मीटर पर सेकेंड। ये हमारा मोमेंटम का क्या है, यूनिट है। ये हमारा ऐसा यूनिट है। सी जी एस यूनिट क्या होता है, gram centimetre per second. I hope आपको याद होगा। तो इस तरह से हम लोग ने इसका जो आंसर है वो फाइंड आउट कर लिया। तो the answer for this question is the momentum of the cannon is 125 K G metre per second. तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसा है कि two ball have mass of five fifty gram and hundred gram respectively and they are moving along the same line in the same direction, velocity of 3 meter per second and 1.5 meter per second respectively. यानी कि दो बॉल है, एक का मास 50 ग्राम है, एक का मास, अ, क्या है 100 ग्राम है, और एक का velocity 3 मीटर पर सेकेंड से मूव कर रहा है और एक 1.5 मीटर पर सेकेंड से velocity से वो मूव कर रहा है। तो अब दोनों एक दूसरे से क्या हो गए, टकरा गए। They collide with each other and after the collision the first ball move with the velocity of 2.5 meter second and calculate the velocity of the other ball after collision. यानी कि सिंपल है, एक बॉल का 50 ग्राम है एक मास, एक बॉल का 100 ग्राम है मास, और वो एकदम सेम लाइन में उन लोग मूव कर रहे हैं सेम डायरेक्शन में। एक का velocity जो बॉल फर्स्ट है उसका velocity 3 मीटर पर सेकेंड है और एक का velocity 1.5 मीटर पर सेकेंड है। दोनों एक साथ कोलाइड हो गए तो जो बॉल फर्स्ट का velocity हो जाएगा 2.5 मीटर पर सेकेंड, और हमको फाइंड आउट करना है कि सेकेंड का कितना होगा, क्योंकि पीछे से आके उसने टक्कर दिया ना तो वो थोड़ा स्पीड बढ़ाएगा। तो देखो ये एक सेम लाइन है, यानी कि एक सेम रोड है मान के चलो, ये दो बॉल है, एक का मास 50 ग्राम और एक का मास 100 ग्राम। तो अभी क्या होगा, जैसे एक तो मूव कर रहा है 3 मीटर पर सेकेंड से, एक मूव कर रहा है 1.5 मीटर पर सेकेंड से। तो अब क्या होगा, दोनों मूव किया और एक साथ जाकर इन दोनों कोलाइड हो गए। कोलाइड होने के बाद जो एक बॉल फर्स्ट का जो velocity हो गया वो हो गया 2.5 मीटर पर सेकेंड, और हमको फाइंड करना है कि इसका कितना velocity होगा बॉल 2 का। तो सिंपल हमको गिवन क्या दिया है, गिवन दिया है मास ऑफ बॉल फर्स्ट, यानी कि जब फर्स्ट बॉल का मास ऑफ 50 ग्राम है।
सो हम लोगों ने उसको केजी में कन्वर्ट कर दिया। सेकंड को भी हम लोग ने क्या किया, जो बॉल टू का मास दिया था हंड्रेड ग्राम, उसको भी हम लोग ने केजी में कन्वर्ट कर दिया। अब इनिशियल velocity एक जो फर्स्ट बॉल है उसका थ्री मीटर पर सेकेंड है और जो इनिशियल velocity सेकंड बॉल का है वो क्या है, one point five metre per second है। तो अब ये देखो, अभी आप सोच रहे होंगे कि ये मैंने केजी में क्यों कन्वर्ट किया इसको, जो मास ऑफ फर्स्ट बॉल है उसको मैंने केजी में क्यों कन्वर्ट किया है, तो जो मास ऑफ सेकंड बॉल है उसको मैंने केजी में क्यों कन्वर्ट किया। तो देखो इधर velocity का क्या यूनिट दिया है, मीटर पर सेकेंड, यानी कि कौन सा वेलो ये दिया है, एसआई यूनिट। तो आप जब भी, भी कोई भी सम करो फिजिक्स का तो पूरा जो यूनिट्स होना चाहिए वह तो वो एसआई यूनिट में होना चाहिए या तो वो पूरा सीजीएस यूनिट में होना चाहिए। तो इस तरह से आपको कोई भी sums करना है। तो इधर क्या ये ग्राम ऐसा यूनिट है? नहीं, वो तो सीजीएस यूनिट हो गया, तो उसके लिए हमने केजी लिया ऐसा यूनिट। तो इस तरह से हमको करना है। तो अब final velocity of first ball कितना है, two point five metre per second है। तो हमको टू फाइंड क्या करना है, final velocity of second ball. तो आपको दे, देखो कि एम वन लिया है हम लोग के mass of first ball, M और जो इसका एम टू रहना चाहिए था, हाँ क्या M two, M two mass of second ball, और जो initial velocity of the first ball is U one and the initial velocity of second ball is U two. इस तरह से हम लोग ने सबको असाइन किया है। तो हमको वी टू फाइंड करना है। तो अभी देखो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, total initial momentum is equal to total final momentum, law of conservation of momentum, ये हम लोगों ने पढ़ा था। इसमें क्या होता है, जितना टोटल इनिशियल मोमेंटम होता है उतना टोटल फाइनल मोमेंटम होता है जब दो कोई ऑब्जेक्ट टकराता है तब। तो हमारा क्या हो जाएगा, M one into U one plus M two into U two equals to M one into V one plus M two into V two. ये हमने फॉर्मूला देखा था तो वही फॉर्मूला बस पुट किया है। तो इधर total initial momentum plus total final momentum. तो चलिए आगे बढ़ते, तो आगे देखो सॉल्यूशन हो जाएगा। सॉल्यूशन में हम लोग बस एक बार और फॉर्मूला लिख देंगे, उसमें वैल्यूज़ को पुट कर देंगे। तो जब वैल्यूज़ को पुट किया तो उसका आंसर आ जाएगा। जब हम देखो हम लोगों ने वैल्यूज़ पुट किया, ये मल्टीप्लाई करके ज़ीरो पॉइंट वन फाइव हो गया, ये मल्टीप्लाई हुआ तो ज़ीरो पॉइंट वन फाइव हो गया, और zero point one two five plus zero point one V two, क्योंकि जब वी टू हमको फाइंड करना है। तो इसको जब हम लोग आगे सॉल्व करेंगे तो हमारा इधर दो जब प्लस हो जाएगा तो थ्री हो जाएगा, और फिर हम लोग क्या करेंगे, इसको इस साइड लेके आएंगे तो माइनस हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन टू फाइव को, और फिर हम लोग जब इसको माइनस करेंगे तो हमारा आंसर zero point one seven five आ जाएगा। और हम लोग क्या करेंगे, ज़ीरो पॉइंट वन को इसके नीचे लाएंगे तो डिवाइड हो जाएगा, और हम जो हमारा वी टू जब इस दोनों वैल्यूज़ को डिवाइड करेंगे तो one point seven five metre per second आ जाएगा। तो इजी था, बस आपको जो लॉ ऑफ कंजर्वेशन मोमेंटम जो हम लोगों ने पढ़ा था वो आपको याद रखना है और उसके हिसाब से इसको आपको सॉल्यूशन करना है। ये आपको एक solved example है, ऐसा सेम क्वेश्चंस आपको exercise में भी दिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि an object 80 metres in the first 3 second, फिर 22 in the next 3 second and the 14 metres in the last 3 second, what is the average speed.
तो ये क्वेश्चन आप खुद एक बार ट्राई करो, फिर एक सॉल्यूशन को देखना, क्योंकि बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। इधर तक आपने देखा है ना, पूरा लेक्चर पूरा आपने अटेंड किया है ना, तो ये आपको आना चाहिए, ये आपको आएगा हंड्रेड एंड वन परसेंट। तो अगर आपने पूरा अच्छे से किया हो तो। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो हमको गिवन दिया है, गिवन में देखो डी वन कितना दिया है, एटीन दिया है। हम लोग ने इसको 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 D one D two D three के डिनोट किया है, इसको T one T two three three से डिनोट किया है। तो D one eighteen metres, T one three seconds, D two twenty two metres, T one three seconds, T D three seventeen metres and T one three seconds. तो इस तरह से हम लोग ने सारा गिवन्स वैल्यू लिख दी है। अब average speed find करना है, तो अब फॉर्मूला में हमको पता है average speed equal to total distance cover upon total time. इसका एक और आप कर सकते हो कि आप पहले इसके लिए स्पीड कैलकुलेट करो, इसके लिए स्पीड कैलकुलेट करो, इसके लिए स्पीड कैलकुलेट करो, और जो तीनों स्पीड आया उसको एक साथ ऐड करो और डिवाइड बाय थ्री कर दो, बस आंसर आ जाएगा। इधर भी वही हुआ है। तो हम लोग ने क्या किया, average speed equal to total distance cover upon total time. बस अभी हम लोग ने क्या किया, जितने distance है टोटल distance हम लोगों ने उसको पुट कर दिया। उसके पहले हम लोग को एक बार और फॉर्मूला लिखना पड़ता है सॉल्यूशन में, तो आप लिख देना, और फिर उसके बाद हम लोग को वैल्यूज पुट करना है। तो eighteen plus twenty two plus fourteen upon three plus three plus three, बस। अब इसको जब हम लोग प्लस कर देंगे तो फिफ्टी फोर अपॉन नाइन और नाइन के टेबल में six fifty four, nine six fifty four, बस average speed equal to six metre per second. तो इसका आंसर बहुत ईजी था। आप वैसा भी फाइंड करोगे, जैसा कि मैंने बोला कि इसका स्पीड, इसका स्पीड, इसका स्पीड एडिशन कर दो तीनों स्पीड को और उसको डिवाइड बाय थ्री कर दो। थ्री क्यों करोगे? क्योंकि जो ये कितने स्पीड आपने फाइंड किया उतना ही स्पीड नीचे आपको लिखना है। आपको मालूम है एवरेज कैसे निकालते हैं। तो इस तरह से हम लोगों ने सेवेंथ वाला भी कर लिया। अब चलते हम अपना नाइन्थ की तरफ। तो अब क्या है कि एक बुलेट है, मास उसके पास टेन ग्राम है एंड वो स्पीड मूव कर रहा है one point five metre second metre per second से। अब वो क्या किया, एक थिक वुडन प्लैंक है जिसके अंदर उसने पेनिट्रेट किया, यानी कि जब गोली मारा उस प्लैंक की तरफ तो उसके अंदर जाके उसने पेनिट्रेट हो गया, यानी कि अंदर घुस गया। तो उस जो प्लैंक का कितना मास है नाइन हंड्रेड ग्राम्स, और वो प्लैंक का जो इनिशियल velocity था वो ज़ीरो होगा क्योंकि वो रेस्ट पे इनिशियली। तो जो फाइनल velocity उसका हमको देखना है, दोनों का फाइनल velocity फाइंड करना है, क्योंकि जो बुलेट क्या हुआ, बुलेट जाके उसके अंदर क्या हुआ, अटक गई है। तो अब एक बात ध्यान रखना, जब बुलेट उसके अंदर अटक गई ना तो जितना वुडन प्लैंक का फाइनल velocity होगा उतना बुलेट का भी फाइनल velocity होगा, ठीक है। तो यानी कि जो इनका velocity फाइंड होगा दोनों का velocity सेम होने वाला है। तो डिटरमाइन their velocity. तो देखते हैं, देखो इधर बुलेट है, बुलेट का मास टेन ग्राम है, उस कितने स्पीड से मूव कर रहा है वन पॉइंट फाइव मीटर सेकेंड से। इधर आपके पास वुडन प्लैंक है, मास उनका नाइन हंड्रेड ग्राम है, इनिशियल velocity उसका जीरो था, बुलेट मूव किया और जाके पेनिट्रेट हो गया। अब जब पेनिट्रेट हुआ तो थोड़ा सा मूव हुआ और वो वुडन प्लैंक और गोली जो हमारा बुलेट है दोनों साथ में मूव किए। एक बार और देखो, जब ये आया बुलेट इसके साथ टकराया, देखो पेनिट्रेट हुआ और जो दोनों साथ में मूव हुए, यानी कि इनका फाइनल velocity क्या है, सेम है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। तो आप आई होप आपको क्वेश्चन समझा होगा किस तरह से। तो इसका सॉल्यूशन देखते हैं। तो गिवन क्या दिया है, मास ऑफ बुलेट हमको 10 ग्राम दिया है, इनिशियल velocity ऑफ बुलेट हमको 1.5 मीटर पर सेकंड दिया है और मास ऑफ प्लैंक हमको 19 ग्राम दिया है। तो इधर मैंने mass of bullet M one लिया है और velocity you one लिया है, इनिशियल velocity ऑफ बुलेट, और मास ऑफ प्लैंक हम मैंने एम टू लिया है। तो अब क्या करेंगे, अब हमको और भी और initial velocity of plank equals to U two दिया है, तो इसको मैंने you to consider किया है, equal to zero metre per second लिया दिया है। तो अभी टू फाइंड क्या करना है हमको, डेट फाइनल velocity, दोनों का फाइनल velocity कितना होगा, सेम होगा दोनों का, देखते हैं। फॉर्मूला हमको क्या लगाना है, total initial momentum equal to final momentum. क्यों? क्योंकि इधर दोनों क्या हुए, दोनों जब टकराए कोलाइड हुआ, जहाँ कोलाइड टर्म आया मोमेंटम का टर्म है, तो इधर आप law of conservation of momentum का फॉर्मूला लगा देना। तो सेम फॉर्मूला हम लोग लिख देंगे, फिर सॉल्यूशन हम लोग करेंगे और तो सेम फॉर्मूला एक बार और लिखेंगे कि बाय कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, क्योंकि उसके हिसाब से हम लोग फॉर्मूला लिखेंगे M one into U one plus M two into U two equals to M one into V one plus M two into V two, total initial momentum equal to total final momentum. अभी we know that हमको पता है कि उसका V one equal to V V two होने वाला है। क्यों? क्योंकि बुलेट उसके अंदर एम्बेड हो गया है और जब वो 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 वुडन प्लैंक मूव कर रहा है तो बुलेट भी साथ में मूव कर रहा है, जैसे कि आपने पीछे देखा था। तो उसके लिए उसका फाइनल velocity क्या होगा, सेम होगा। तो मैंने क्या किया, इसको हम दोनों को क्या किया, दोनों velocity को मैंने we consider किया, दोनों तो इक्वल ही है। तो अभी हम लोग ने क्या किया कि एक बार और फॉर्मूला लिख दिया और फॉर्मूला में हम लोग ने वो जो we one और we to है उसको हम लोग ने वी से रिप्लेस कर दिया। अब देखो इधर वी वी है, इसको हम लोग कॉमन ले सकते हैं। हाँ, तो हम लोग ने क्या किया, कॉमन ले लिया। तो अभी बचा क्या ब्रैकेट में, M one plus M two बचा, ये वी को हम लोग ने क्या किया, कॉमन लिया है। तो अब क्या करेंगे, जस्ट हमको वैल्यूज पुट करने हैं। तो देखो इधर एम वन क्या था हमारा, टेन ग्राम्स था, you one क्या था हमारा, one point five metre per second था, और एम टू क्या था हमारा, नाइन्टी ग्राम्स था, और you to क्या होगा, जीरो होगा, इनिशियल velocity हमको पता है, क्योंकि इनिशियली वो जो वुडन प्लैंक था वो किस पे था, रेस्ट में था, तो इसलिए जीरो हो जाएगा। तो ये दोनों मल्टीप्लाई होकर तो जीरो हो जाएंगे। टेन प्लस नाइन्टी पुट कर देंगे क्योंकि दोनों का मास, तो ये हंड्रेड हो जाएगा। तो जब इसको करेंगे तो fifteen plus zero equal to ये हंड्रेड हो जाएगा। तो इधर क्या हो जाएगा, फिफ्टीन इस साइड आएगा, जब हंड्रेड इस साइड आएगा तो फिफ्टीन बाय हंड्रेड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस साइड आएगा ये मल्टीप्लाई में, तो इधर डिवाइड में हो जाएगा। तो v equals to fifteen by hundred equals to zero point one five metre per second. तो हमको दोनों का फाइनल velocity मिल गया है, वो है zero point one five metre per second. तो काफ़ी इजी था, बस आपको कंसेप्ट देखना है। फिजिक्स में आपको बस वो जो सम दिया ना, ट्रिकी इसलिए हो जाता है क्योंकि कुछ बहुत ऐसे उसके अंदर कंसेप्ट रहते हैं जो कि हम लोग समझ नहीं पाते। अब हमको क्या मालूम जब उसमें वुडन प्लैंक में घुस जाएगा तो दोनों का फाइनल velocity सेम होगा, लॉजिक लगाना होगा। तो इसी तरह से हम लोग फिजिक्स का सम को सॉल्व करते हैं। तो चलते हैं लास्ट सम पे, जो कि है person swim 100 मीटर्स, अब ये रीड करने में मेरे को शर्म आ रही है, इतना ईजी है क्वेश्चन में। तो आप इसको एक बार सॉल्व जरूर करो। सेम क्वेश्चन हमने पहले सॉल्व किया है। 100 meters in the 14 seconds, 80 meters in the next 40 seconds and 45 meters in the last 20 seconds. What is the average speed? Simple, given दिया है D1 100, T1 40 second, D2 80 meters, T1 40 seconds, D3 45 meters, T1 20 seconds. To find हमको करना है average speed. Formula लिख देंगे average speed is equal to total distance cover by upon total time. और हम लोग बस एक बार सोल्यूशन लिख के एक बार और फॉर्मूला लिखेंगे, फिर उसके बाद हम लोग वैल्यूज पुट कर देंगे 100 plus eighty plus plus forty five upon forty plus forty plus twenty. तो जब हम लोग प्लस कर देंगे तो द वैल्यू जो आंसर आ जाएगा वो two twenty five upon hundred आ जाएगा। तो 25 को डिवाइड कर देंगे 100 से तो आंसर हो जाएगा two point two five metre per second. तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। सो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। जितने sums थे मैंने सब बता दिया आपके चैप्टर में, जितने भी sums थे सब मैंने कवर किए, solved example, exercise सब कुछ मैंने किया है। तो इसका मैं सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और नोट्स, मैं नोट्स भी बना रहा हूँ, handwritten notes, तो उसको आप ज़रूर रेफर करना। sums को एक बार प्रैक्टिस कर लोगे तो बस क्लियर हो जाएगा, आप काफ़ी जैसे sums कर लोगे। देखो क्या है, इसमें ज़्यादातर काइनेमेटिक इक्वेशन यूज़ करने हैं, जो लॉ ऑफ मोशन के रिलेटेड जो इक्वेशन है वो यूज़ करने हैं। और आपको यूज़ करने हैं क्या, अ, जो आपके एव-, अ, ए, जो आपके acceleration के फॉर्मूले, average speed के फॉर्मूले, मोमेंटम कहाँ इस्तेमाल करना है, फिर लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम कहाँ इस्तेमाल करना है। बस इतने कंसेप्ट है, इनको आप इ-, अच्छे से करोगे तो आप सब कंसेप्ट, सब जो सम है उसको आराम से कर लोगे। तो बस, तो I hope आपको सारे सम समझे होंगे। कुछ भी डाउट हुआ एक वीडियो, एक बार वीडियो को रिवाइंड करके देख लेना। इधर जो मैंने टी वन टी वन लिखा है इसको टी टू टी थ्री कर लेना, <laughs> रॉन्ग कर दिया। मैं आपको जो पी डी एफ प्रोवाइड करूँगा उसमें आपको सही करके दे दूँगा। अ, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना नोट्स के लिए, और काफ़ी सारे जो मे बी एक्स्ट्रा जो भी स्टफ होंगे मैं टेलीग्राम पे दूंगा। तो आज का ये वीडियो इधर ही मैं समाप्त करता हूँ। आपने इधर तक वीडियो देख ला, देखा उसके लिए thank you, देखने के लिए धन्यवाद।